हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आपका एक और वीडियो में। इस वीडियो में हम कुछ नया चीज़ बात करने जा रहे हैं। यार परसेप्ट्रॉन के बारे में तो सुन ही लिया होगा, तो नया क्या यार, <laughs> नया कुछ खास है नहीं, बस लेयर लगा दी है वैसे ही बोल देते नई चीज़, मल्टी लेयर परसेप्ट्रॉन। तो इसमें क्या होता है यार कि परसेप्ट्रॉन तो आपको पता ही चल गया होगा पिछली वीडियो अगर आपने देखी है अच्छे से तो। तो इसमें क्या है यार, एक इनपुट लेयर होता है, उसके अलावा यार हम एक या एक से ज़्यादा ना हिडन लेयर्स ऐड कर देते हैं, ठीक है, एक से ज़्यादा लेयर्स ऐड कर देते हैं। फिर क्या होता है, अपना आउटपुट लेयर्स होता है, ठीक है, ये आउटपुट लेयर है, तो यही इसी को कहते हैं फिर मल्टी लेयर परसेप्ट्रॉन। और एक चीज़ और कि हर आउटपुट लेयर को छोड़कर, ठीक है, इस आउटपुट लेयर को छोड़ के बाकी सारे लेयर में ना एक बायस वाली न्यूरॉन भी होती है, ठीक है। ये जो ग्रीन कलर में ना, ये बायस न्यूरॉन है, और ये क्या अपनी अगली लेयर से सब सारे न्यूरॉन अगली लेयर के सारे न्यूरॉन से कनेक्टेड होती है। जैसे यहाँ पे दिखाओ, ये ग्रीन वाला इनपुट लेयर का बायस है और ये बाकी सारे उससे कनेक्टेड है, ठीक है। और ये वाला हिडन, पहली हिडन लेयर का बायस है, नेक्स्ट लेयर से सबसे कनेक्टेड है, ठीक है। और आउटपुट लेयर का कोई बायस नहीं होता, ओके। और एक चीज़ हम क्या बोलते थे, ये एक न्यूरल नेटवर्क है और आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क बोलते थे इसे, ए एन एन। तो अगर क्या होता है ना यार, ये हिडन लेयर्स है ना, ये दो लेयर है इसमें, ऐसे ही काफ़ी सारे मल्टीपल हिडन लेयर्स हो ना, तो यार उस ए एन एन में काफ़ी सारे अगर हिडन लेयर्स हो तो उसको हम डी एन एन कहते हैं, यानी डीप न्यूरल नेटवर्क। काफ़ी ज़्यादा डीप नेटवर्क्स हो, मतलब काफ़ी ज़्यादा ही नेटवर्क्स हो जाएं, ये हिडन लेयर्स हो जाएं, तो उसको डीप न्यूरल नेटवर्क करते हैं, ठीक है। डीप एन एन कर देता हूँ, आपको समझ आएगा, डी एन एन करते हैं, कहते हैं उसे फिर। और एक बात आती है कि यार आ, क्या हुआ था ना, ये मल्टीपल मल्टी लेयर परसेप्ट्रॉन तो यार बना लिया, ठीक है, मतलब इसका कॉन्सेप्ट आ गया, बट यार इसकी ट्रेनिंग कैसे करें, ये सब पे बहुत दिक्कत आ रही थी यार, इसको ट्रेन कैसे करें, क्या होगा, ये तो इतनी सारे देख रहे हो ना, मैं ड्राइंग बनाया तो इतनी खिचड़ी हो गई, तो जब काम करेगा तो क्या ही हो जाएगा, ये देखो डंडियाँ दिख भी नहीं रही कनेक्शंस। तो यार फिर इस पर क्या हुआ ना यार, बहुत काफ़ी टाइम तक ढंग का कोई टेक्निक नहीं मिला जिससे हम अच्छे से ट्रेन कर सके एम एल पीज़ को। MLP मतलब मल्टी लेयर परसेप्ट्रॉन, MLP बोल के अब रेफर करूँगा मैं आगे वीडियो में, ठीक है। तो फिर क्या हुआ ना यार, फिर तीन भाई लोग थे, मतलब तीन मतलब आपस में भाई नहीं थे, हम लोग के भाई हो गए, एक थे डेविड भाई, एक थे जोफ्रे भाई और एक रोनाल्ड भाई। तो इन लोगों ने यार 1986 में एक पेपर निकाला था, रिसर्च पेपर। उसने क्या किया ना, तबाही मचा दी। उसमें कॉन्सेप्ट था बैक प्रोपागेटिंग का, वो अभी आगे बताऊंगा मैं अच्छे से बैक प्रोपागेटिंग क्या होता है। तो यार जो इस तरीका था ना बैक प्रोपागेटिंग का, जो कॉन्सेप्ट था या कह ले एल्गोरिदम था, इसका इस्तेमाल करके यार MLP की ट्रेनिंग का एक बिल्कुल नया ही निकला तरीका कि यार MLP की ट्रेनिंग हम बैक प्रोपागेटिंग से करा सकते हैं और काफ़ी बढ़िया रिजल्ट आएंगे। तो यार इन तीनों को काफ़ी फेम मिला इस चक्कर में, और ये काफ़ी ज़्यादा ग्राउंड ब्रेकिंग पेपर कहते हैं इसको एक तरह से, 1986 में इन तीन भाइयों ने किया था, ठीक है। तो मैं बताता हूँ एक्चुअली बैक प्रोपोगेटिंग होती क्या है। तो यार न्यूरॉन का अब तक तो आप न्यू, ये न्यूरल न्यूरल नेटवर्क से थोड़ा वाकिफ़ हो गए होंगे, तो मैं ऐसे अगर बना दूँ तो कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए।
ठीक है, तो एक न्यूरल नेटवर्क है और इसमें ये क्या है कि मैं बताता हूँ, इसमें पहली लेयर एक इनपुट लेयर ले लेता हूँ, ठीक है, ये इनपुट लेयर हो गई और बीच वाली हिडन लेयर होगी। अभी मैंने बताया कि हिडन लेयर जो होती है एक्स्ट्रा लेयर, इनपुट आउटपुट के अलावा जो बीच की लेयर्स होती है ना उन्हें हिडन लेयर कहते हैं, और ये आखिरी वाली आउटपुट लेयर हो गई, ठीक है। और इसमें हर एक पाथ का कुछ कुछ वेट है, आप इंट्रो में जान ही चुके होंगे, वेट है, और ये क्या है न्यूरॉन के अंदर की वैल्यू है, मैथमेटिकल वैल्यू, और हर पाथ का वेट है। तो यार मान लेते हैं हम एच वन कैलकुलेट करने बैठे हैं कि एच वन में क्या वैल्यू आनी चाहिए, तो मैं कैसे कैलकुलेट करूँगा? तो इसकी प्रीवियस जो प्रीवियस न्यूरॉन्स है उनके बेसिस पे निकलता है वो, और उन्होंने कौन सा पाथ लिया। तो ये आ गया X one into weight one, क्योंकि इसने इस रास्ते से आएगा, ये वाला कनेक्शन है, ठीक है। और फिर इस पर भी डिपेंडेंट है, ये भी कनेक्टेड है, तो ये प्लस में X two into W two plus ये जो बायस टर्म है ना ये भी ऐड होगा, ठीक है, तो बी वन। ऐसे करके मैंने एच वन निकाला। अब क्या है, ये एच वन हो गया। अब एच वन को इनपुट तो इनके मिला था, अब एच वन का आउटपुट क्या कैसे होगा? तो यार आउटपुट के लिए हम कोई एक चीज़ यूज़ करते हैं जिसको कहते हैं हम एक्टिवेशन फंक्शन। तो यार एक्टिवेशन फंक्शन ये न्यूरॉन क्या करता है, जब इस पर इनपुट आता है तो उस पर वो एक्टिवेशन फंक्शन लगाता है और फिर अपना आउटपुट बना के आगे भेजता है। एक्टिवेशन फंक्शन के बारे में आगे की वीडियोस में पूरा पता करने को मिलेगा, पूरा अच्छे से नॉलेज आ जाएगी आपको एक्टिवेशन फंक्शन क्या होता है। तो अभी एक मान लेते हैं मैथमेटिकल फंक्शन है। तो क्योंकि मैं इस वीडियो में मैथ्स थोड़ा दिखाने जा रहा हूँ मैथमेटिकली, तो यार मेरे को एक एक्टिवेशन फंक्शन को एज्यूम करना पड़ेगा, काफ़ी सारे होते हैं, तो मैं सिग्मॉइड फंक्शन एज्यूम कर रहा हूँ, ठीक है। सिग्मॉइड फंक्शन ये तो आप जानते ही होंगे, ठीक है, ई की पावर माइनस एक्स, ये फंक्शन मैं एज्यूम करके चल रहा हूँ कि ये मेरा एक्टिवेशन फंक्शन है। तो जब मैंने एच वन कैलकुलेट कर दिया तो मैं आउटपुट एच वन का कैलकुलेट करने के लिए क्या करूँगा, उस पर बस सिग्मॉइड फंक्शन लगा दूंगा, तो ऐसे लगा दूंगा, तो ये मेरा एच वन से आउटपुट हो गया। अब जो एच वन का आउटपुट है तो देखो वाई वन में जा रहा है, वाई टू में जा रहा है, तो क्या हुआ, जो इस न्यूरॉन ने आउटपुट दिया वो आगे की लेयर के न्यूरॉन के लिए इनपुट हो गया, ठीक है। तो ऐसे ही ये आगे बढ़ता रहेगा। तो मैं अगर लेफ्ट से राइट ट्रेवल करूं तो इस लेयर के बाद ये लेयर कैलकुलेट होंगी वेट के बेसिस पर, फिर उसके अगली लेयर हिडन लेयर के बाद आउटपुट लेयर कैलकुलेट होंगी और एंड में मुझे कुछ रिजल्ट मिल जाएगा। बात आती है कि देखो मैं गया, इनपुट लिया X one X two input something आया, कोई इमेज आई या कुछ, फिर हिडन लेयर में कैलकुलेशन हुई, H one H two calculate हुआ, उसके बाद आउटपुट लेयर में कैलकुलेट हुई और मेरे को फाइनली मिल गया मेरा आंसर, कोई आउटपुट हुआ। अब मैंने क्या किया, आउटपुट को टेस्ट टेस्टिंग का अभी तो ट्रेनिंग टेस्टिंग चल रही है, तो मेरे पास ऐसे फाइनल रिजल्ट तो है ही, तो मैंने उससे किया मैच, यार जो, जो मेरे मॉडल ने आउटपुट दिया और जो मेरे पास एक्चुअल आंसर है उसको मैच किया, तो कुछ ना कुछ एरर आएगा, ठीक है। तो अब क्या एम है मेरा कि यार मुझे इस एरर को मिनिमाइज़ करना है, तभी तो मेरा मॉडल सबसे बेस्ट कहलाएगा, बेस्ट एरर ही तो मिनिमाइज़ करेंगे हम। तो एरर मिनिमाइज़ करने के लिए यार आपने एक एनालॉजी देता हूँ, जैसे कि यार back to the future movie देखी है, तो या फिर कोई भी टाइम ट्रैवलिंग की मूवी देखी होगी तो उसमें क्या करते हैं यार, अपने फ्यूचर को अपने हिसाब से मेंट करने के लिए वो जाते हैं पास्ट में और हल्के फुल्के कुछ चेंजेस कर देते हैं, ठीक है। हल्का कुछ अगर चेंजेस कर दिया तो फ्यूचर में चेंज आ जाता है। तो यार पास्ट जाके कुछ चेंजेस कर दो पीछे जाकर और उसमें आपका अपने हिसाब से फ्यूचर आ जाएगा। तो यार इसमें भी क्या करूँगा ना, मैं पीछे जाऊँगा, ठीक है, वापस जैसे मैं ट्रैवल करके आ गया अपने न्यूरल नेटवर्क में आउटपुट तक, आउटपुट से वापस पूरा इनपुट लेयर तक जाऊंगा और क्या है ना कुछ चेंजेस करूंगा ताकि क्या है ना मेरा ये एरर कम हो जाए। मेरे को तो यही चाहिए ना, फेवरेबल आउटकम तो मेरा यही है, मैं फ्यूचर में यही चाहता हूँ कि एरर कम हो। तो इसलिए मैं जाऊँगा पास्ट में और कुछ चेंजेस करूँगा और देखूंगा कि मेरा एरर कितना कम हुआ, क्या उसी के लिए उसी के हिसाब से मैं चेंजेस लाऊंगा। तो अब यार चेंजेस क्या कर सकता हूँ मैं, तो यार मैं कैसे कैलकुलेट कर रहा था एच वन, देखो पास्ट के बेसिस पे ये हो गया मेरा फ्यूचर, मैं एच वन कैलकुलेट कर रहा हूँ और ये उसके पहले की चीज़ें हैं तो इनके बेसिस पे कर रहा था, एक तरह से ये पास्ट हो गया राइट में जो ये है। तो या तो मैं यार इसमें मैथमेटिकली अगर देखें तो लेफ्ट में चेंज लाने के लिए इसको चेंज कर सकता हूँ, ठीक है, इसका मतलब पिछले न्यूरॉन्स में वैल्यू, या फिर मैं जो पाथ लिया वेट्स उन्हें चेंज कर सकता हूँ, या मैं बायस को चेंज कर सकता हूँ। मैथमेटिकली मैं तीन चीज़ें चेंजेस कर सकता हूँ। अब बात आती है कि यार मैं किसको चेंज करूँ, तो एक्स वन एक्स टू में दिक्कत है कि यार एक्स वन एक्स टू में मैं चेंज कैसे कर सकता हूँ, वो तो इनपुट है, वो तो मेरे को मिला हुआ है, वो थोड़ी चेंज कर सकता हूँ मैं, वो तो मेरे को वही मिलेगा। तो यार एक्स वन एक्स टू पे चेंजेस तो हम कर नहीं सकते। अब बात आती है बायस की। यार बायस जो होता है वो हम खुद से ऐड करते हैं, मतलब प्रोग्रामर या डेवलपर ऐड कर रहा है, तो यार वो खुद सोच समझ के स्टार्टिंग में ऐड करता है, जिससे कि आ, मतलब वाइबल नंबर है, मतलब उस पर ज़्यादा स्कोप नहीं है उसका इम्प्रूवमेंट का, पहले से ही हम अच्छा कोई वैल्यू देंगे तो यार उसको क्या चेंज करना जाकर, वो पहले से थोड़ा ऑप्टिमाइज्ड ही देंगे, हम कुछ अच्छी वैल्यू देंगे। तो यार जो वेट्स होता है ना, इन्हीं को हम चेंज कर सकते हैं, इन्हीं को करेंगे, ठीक है। तो मैं एक एग्जांपल लूँगा जिसमें क्या करेंगे हम, वेट्स कुछ होंगे स्टार्टिंग में और फिर पास्ट बैक पीछे जाकर हम वेट्स को ही चेंज करके आएंगे। और जो ये तरीका है ना कि पीछे जाओ फिर चेंजेस करो, इसी को कहते हैं बैक प्रोपगेशन, ठीक है। आगे ऐसे ट्रेवल करना उसको तो फीड फॉरवर्ड मोशन कहते हैं, और वापस पास्ट में जाके चेंजेस करना या पीछे जाके वेट्स चेंज करना, इसी को कहते हैं बैक प्रोपगेशन, ठीक है। तो क्या एक एग्जांपल लेके देखते हैं कि बैक प्रोपगेशन मतलब एक्चुअली काम क्या कर रहा है, क्या कैलकुलेशंस होती है। तो मैं एक एग्जांपल लेता हूँ जिसमें क्या करूँगा ना मैं आ, इस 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 पर्टिकुलर जो केस है इस इसी को सॉल्व करते हैं। तो इसमें आठ वेट्स हैं और एक्स वन एक्स टू की वैल्यू है और फाइनल वैल्यूज़ में मैं कुछ एज्यूम कर लेता हूँ। तो एक्स वन एक्स टू और मुझे क्या चाहिए, W one W two W three, ठीक है, डब्ल्यू फोर, फिर W five W six W seven W eight और final answer T one T two, ठीक है। सर कुछ वैल्यूज़ लेके देख लेते हैं, साथ में हमें ये बायस की भी वैल्यू देनी होगी बी वन बी टू की।
ब्लू पेन से कर देता हूँ। तो यार वेट ले ले मतलब इनपुट ले लेते हैं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव और फिर ज़ीरो पॉइंट वन बायस ले लेते हैं ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव और ज़ीरो पॉइंट सिक्स। अभी इस कैलकुलेशन के लिए ले रहा हूँ, इसका कोई वैसे इसका कोई ए, ये सब फिक्शियस है, इसका किसी रियल आदमी से कोई ताल्लुक नहीं है, काइंड ऑफ चीज़ ऐसे कुछ ले लिया। मान लीजिए मेरा आउटपुट आंसर एक्चुअल आंसर ये आ रहा है, ठीक है। अब क्या है ना, मेरे को वेट्स को भी लेना पड़ेगा कुछ कुछ वैल्यूज़, और आठों वेट्स का स्टार्टिंग में इनिशियली कुछ रैंडम वैल्यू हो, होगा ही शुरुआत करने के लिए। तो जैसे कि हम वो लीनियर रिग्रेशन वाले में भी तो करते थे यार, स्लोप और उसके बायस की एक इंटरसेप्ट की एक वैल्यू स्टार्टिंग में एज्यूम किए करते ही थे, फिर उसको सुधारने में लगे रहते थे। तो शुरू कहीं से ना कहीं से शुरू करेंगे ना, तो इस वही वाली बात हो गई, कहाँ से शुरू करें, कोई भी रैंडम कुछ भी नंबर आप डाल सकते हैं, कहीं से भी शुरू करा सकते हैं, कुछ भी वेट्स की वैल्यू। हाँ लेकिन सबकी वेट ज़ीरो मत डाल देना, तो यार उससे क्या होगा ना कि जब वो बैक प्रोपोगेट करेगा ठीक करने के लिए, तो वो सबको देखेगा बराबर है ज़ीरो, तो सबको एडजस्ट कर देगा इक्वली। मतलब मान लो कि ज़ीरो ज़ीरो था हर जगह है, और क्या देखेगा वो सब आइडेंटिकल है, सबको थोड़ा थोड़ा बढ़ा देता हूँ, तो सबको मान लो पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव बढ़ा दिया उसने, तो सारे ही एक साथ बढ़ गए। तो क्या करेगा ना वो, बहुत सारे न्यूरॉन भले ही आपने बना दिए होंगे, बट वो ऐसे काम करेगा कि एक ही न्यूरॉन है, ठीक है, क्योंकि सारे एक दूसरे की क्लोन है, कॉपी है। तो यार दस न्यूरॉन एक साथ फायर हो या फिर एक न्यूरॉन ही फायर हो एक काम के लिए, तो फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो आपकी पूरी लेयर एक ही न्यूरॉन जैसे काम करेगी, तो वो एक ही मतलब लीनियर लीनियर सर्किट जैसा हो जाएगा बिल्कुल। अगर मैंने सबकी वैल्यू बराबर डाल दी, उनके आपस में डिस्टिंग्विश नहीं हो कर पाएंगे। तो मेरे को हर न्यूरॉन का यार इंडिविजुअल कैरेक्टर होगा ना कुछ, ये चीज़ ये डिटेक्ट कर रही है, ये न्यूरॉन मान लो कोई इमेज कर रहा हूँ तो एक न्यूरॉन रेड कलर डिटेक्ट कर रहा है, एक ब्लू, तो मैं दो न्यूरॉन ब्लू कलर के लिए कर लूँ तो यार वो दोनों तो बिल्कुल एक दूसरे की कॉपी हो गए ना, क्लोन एक ही साथ काम करेंगे, तो मैं दो लगा ही क्यों रहा हूँ, एक ही काम कर लेगा वो तो। तो यही चीज़ है, वेट्स अलग अलग दूंगा ना तो सबकी इंडिविजुअलिटी बनी रहेगी, सब इंडिविजुअल है, इंडिपेंडेंट है, हर बंदा अलग अलग काम कर रहा है, सेम किसी से मैं काम नहीं करवा रहा हूँ, इसलिए अलग अलग वैल्यू से इनिशियलाइज किया है मैंने, ठीक है, वेट्स को। तो अब देखते हैं कि वेट्स मैंने ये वैल्यूज़ ले ली, आपको कुछ मतलब याद करने की ज़रूरत नहीं, आप सॉल्व साथ साथ करेंगे तो वैल्यूज़ इसको लेके एक बार क्रॉस चेक कर लेना, ठीक है, कि मैंने कैलकुलेशन कर रखी है, तो यही वैल्यू से शुरू करना। और ठीक है, बैक प्रोपगेशन में इसको सॉल्व करेंगे अभी हम। और अगर आप चाहते हैं कि कोई मतलब डेफिनेशन क्या है तो ये लीजिए नेट से छपा हुआ गरम गरम ताज़ा ताज़ा डेफिनेशन। तो इसमें एक दो कीवर्ड्स दिखा देता हूँ। देखो ए एन एन बताया था, ए एन एन और डी डी एन एन, ठीक है, डीप न्यूरल नेटवर्क। फिर यार ये चेन रूल है ना, अभी आपको साफ हो जाएगा चेन रूल क्या है, मतलब बता दूंगा मैं अभी जब कैलकुलेशन करूँगा तो। और क्या, और तो कुछ नहीं है इसमें।
ठीक है, ये एक बार रीड कर लेना यार स्क्रीनशॉट लेके अगर करना हो तो, अगर कुछ समझ नहीं आ रहा तो अभी पूरे वीडियो के एंड में फिर से रीड करना, तो सब समझ आ जाएगा, एक एक लाइन एक एक वर्ड, कोई कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, तो हमने एज्यूम कर लिया। अब क्या है, फॉरवर्ड पास। तो अब जो न्यूरल नेटवर्क था ना मैंने उसको यार कॉपी में बना लो और अपने साथ में रखो, ताकि मैं उसी पे बेसिस पे कर रहा हूँ, मैं बार बार जाके पहले पेज में दिखाऊंगा नहीं, तो आप उसको साथ में बना के रखो, जो फर्स्ट पेज में न्यूरल नेटवर्क बनाया था उसी के लिए कर रहे हैं, उसको रेफर करना। तो फॉरवर्ड पास क्या होगा, फॉरवर्ड पास में तो यार क्या करेंगे, एक्स वन एक्स टू है तो अभी मैं पहले एच वन कैलकुलेट करने जाऊँगा। तो एच वन कैसे कैलकुलेट करूँगा, एच वन के लिए यार फॉर्मूला तो लिखा ही दिया था मैंने, इसको डब्ल्यू वन से मल्टीप्लाई किया, फिर एक्स टू ऐड किया और डब्ल्यू टू से मल्टीप्लाई किया, प्लस बायसिंग ऐड कर दी। ठीक है, तो इसकी क्या वैल्यू आई थी डब्ल्यू वन की, ये ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव थी, into zero point one five plus zero point one zero into zero point two zero plus zero point three five थी। ठीक है, इसकी कैलकुलेट करोगे तो वैल्यू आएगी कुछ ऐसी, कैलकुलेटर यूज़ कर लेना आप, मैंने टाइम बचाने के लिए पहले से ही कर रखा है। अब क्या हुआ, एच वन बन गया। अब इसका आउटपुट तैयार करना, आउटपुट तैयार करने के लिए क्या एक्टिवेशन फंक्शन से गुजरना पड़ेगा, इसको अग्नि परीक्षा देनी पड़ेगी एक्टिवेशन फंक्शन वाली। तो एक्टिवेशन फंक्शन में अगर मैं घुसा दूँ इसे, क्योंकि मैंने यार सिग्मॉइड माना था, अगर याद हो तो, बहुत सारे होते हैं, आप आगे पढ़ोगे तो सब खुद अपना लगाओगे। तो वो फंक्शन ये हो गया, इससे अगर मैं इसको पास करा दूँ पॉइंट थ्री सेवन सेवन फाइव को, तो यार वैल्यू आती है कुछ ज़ीरो पॉइंट फाइव नाइन थ्री। ठीक है, तीन डिजिट में मैंने उसे चॉप कर दिया, राउंड ऑफ भी नहीं किया, तो ये बन गया। और यार ठीक है, अब यार ये कैलकुलेट हो गया अपना एच वन। इसी तरह से एच टू क्या आएगा अपना आउटपुट एच टू का कैलकुलेट करके रख लिया ज़ीरो पॉइंट फाइव नाइन सिक्स। ठीक है, तो यार उसमें क्या हो जाएगा, बस ये वेट्स ही तो चेंज होंगे, एक्स वन एक्स टू से आ रहा है input, W one W two की जगह डब्ल्यू थ्री डब्ल्यू फोर होगा एच टू के कैलकुलेशन में, और बी वन वही होगा, तो इसका वैल्यू इतना आ रहा है। ठीक है, आप कैलकुलेट कर लो। और ऐसे बीच बीच में जब मैं बोल रहा हूँ ना कि मैंने कैलकुलेट कर लिया, तो आप वीडियो को पॉज करो, खुद का कैलकुलेशन करो, ठीक है, उसके बाद वीडियो को रिज्यूम करो। ठीक है, मैं पॉज कर दूंगा तो मैं बैठ के आपका इंतज़ार ज़रूर करूँगा। तो यार ये तो कैलकुलेट कर दिया हमने एच वन एच टू। अब क्या थी यार, हिडन लेयर की कैलकुलेशन हो गई। अब एक लेयर आगे बढ़ते हैं, तो अब वाई वन वाई टू करेंगे, तो मैं बोल देता नाउ, ठीक है, कैलकुलेटिंग क्या वाई वन करते हैं पहले। ठीक है, तो वाई वन कैलकुलेशन करेंगे ऐसे, वाई वन क्या होगा, आउटपुट जो एच वन ने दिया, फिर जो पाथ लिया डब्ल्यू फाइव पाथ लिया, आप न्यूरल नेटवर्क को रेफर कर सकते हो जब भी मैं लिखूँ, साथ साथ कंफर्म करते रहना। ठीक है, एच टू और W six plus second layer की हिडन लेयर की बाइसिंग ये। ठीक है, अब इसमें वैल्यू पुट कर देता हूँ कितनी, ये डब्ल्यू फाइव की वैल्यू है, आ, एक सेकेंड ऐसे ही लिख देता हूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो। कितनी आई थी, zero point five nine three H one की वैल्यू, फिर ज़ीरो पॉइंट फोर थी ये, इसकी value zero point five nine six आई थी, अभी पिछले पेज में किया है, इसकी zero point four five plus zero point six अपनी बायस टर्म थी। ये कर लिया, इसकी वैल्यू आएगी वन पॉइंट वन ज़ीरो फाइव, ठीक है। अब बात यहाँ तक हो गई। अब मुझे क्या करना है, इसका यार आउटपुट भी निकाल देता हूँ। आउट वाई वन क्या होगा, आउट वाई वन, इसमें भी मैं सिग्मॉइड फंक्शन लेके चल रहा हूँ। बात यह कि यह ज़रूरी नहीं होता कि आप एक न्यूरॉन में जो लगाओ, एक लेयर के न्यूरॉन में सारे लेयर्स में वही फंक्शन लगाओ, आप अपने डिजायर्ड एक्टिवेशन फंक्शन लगा सकते हो। यहाँ पे मैं कैलकुलेशन के लिए बस सिग्मॉइड पे दिखा दे रहा हूँ। तो यार बाकी जो फंक्शन जैसे आप पढ़ोगे ना तो आप धीरे धीरे आपको इंसाइट आ जाएगी मेरे को कौन सा फंक्शन कहाँ यूज़ करना है, ठीक है। तो यार सिग्मॉइड आपने पहले से सुन रखा था पिछली वीडियोज़ में, तो इसलिए मैंने यूज़ कर लिया, तो कोई बात नहीं है। तो ऐसे करके मैंने डाल दिया ई की power minus one point one zero five, इसकी वैल्यू निकल के आती है कुछ पॉइंट सेवन फाइव वन, ठीक है। ये कैलकुलेट कर लिया, ऐसे ही मैं कैलकुलेट कर लूँगा अपना वाई टू भी, out Y two similarly similarly बिल्कुल मैथ्स चला रहा हूँ ना यार, तो पूरा मैथ्स की तरह लिख ही लेता हूँ। आउट वाई टू आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट सेवन सेवन टू, ठीक है। कैलकुलेशन हो गया। अब मैंने आउटपुट निकाल लिया, ठीक है। फॉरवर्ड में आगे बढ़ रहा हूँ ना, सेकंड लेयर का कर लिया, फिर फाइनल लेयर का हो गया, मतलब आउटपुट लेयर का। अब करता हूँ total error calculate, total error, ठीक है। ई टोटल कैसे कैलकुलेट करूँगा, क्या हो गया यार, मैं इसमें मान के चल रहा है मीन स्क्वायर्ड एरर के हिसाब से निकाल रहा हूँ, ठीक है। मीन स्क्वायर्ड एरर एज्यूम कर रहा हूँ, ये वाला एब्सोल्यूट एरर होता है, आर एम एस होता है, और भी कुछ तरह के एरर पढ़ेंगे तो सबका यूजेस सीखेंगे, ठीक है। काफ़ी चीज़ें यहाँ यार एब्स्ट्रैक्शन लेके चलनी पड़ेगी कि क्योंकि आगे की वीडियोस में आएगी यार, इसी वीडियो में सब बता दिया तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी। तो यहाँ कैलकुलेशन दिखाने के लिए मैं आपको कर रहा हूँ, तो इसलिए पहले से बता रहा हूँ मैं क्या लिया हूँ, ठीक है। तो आगे चल के आप और दूसरे दूसरे टाइप्स के पढ़ोगे तो ये चीज़ें और क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। एक तरह से डॉट्स बन रहे हैं, बट एंड में जाकर जब ये पूरा मॉड्यूल खत्म होगा सारे डॉट्स कनेक्ट हो जाएंगे आपके और आपको पूरी एक कंप्लीट पिक्चर आपके सामने आ जाएगी डीएल डीप लर्निंग की, ठीक है। तो ये क्या किया, एरर मीन स्क्वायर एरर लिया, और यार मेरे तो दो ही आउटपुट न्यूरॉन थे, तो जो मीन निकालूंगा तो वन बाई टू आएगा, वन बाई एन आता, और क्या होगा टारगेट और आउटपुट के बीच का डिफरेंस। टारगेट स्टार्टिंग में हमने बोल दिया था ना, एज्यूम कर रखा था यार, मतलब उसकी वैल्यू हमारे पास पहले से है। तो इसको अगर मैं इसको खोल दूँ ब्रैकेट को, तो T one minus out Y one का square plus half T two minus output Y two का उसका स्क्वायर, आउट आउटपुट वाई टू भी कैलकुलेट कर लिया था यार। ये क्या हो गया, ये पहले न्यूरॉन के उसकी ओर से एरर है और ये दूसरे की ओर से है, ठीक है। मतलब पहले न्यूरॉन में एरर, दूसरे में एरर। तो ये कितना निकल के आएगा, इसकी वैल्यू अगर कैलकुलेट करो, अब मैं क्या करूँ, डाल देना आउटपुट वाई वन है हमारे पास, आउटपुट वाई टू है, T one T two starting में एज्यूम कर रखा था वही वैल्यू, तो इसकी वैल्यू आएगी ज़ीरो पॉइंट टू नाइन एट।
ठीक है यार, इसकी वैल्यू निकल के आ गई। अब क्या करते हैं यार, एरर आ गया, ठीक है, एरर पता चल गया तो हमको पत, अपना फ्यूचर मतलब अभी प्रेजेंट है ना पसंद नहीं आ रहा, तो अब जाएंगे अब पास्ट में और करेंगे चेंजेस। ठीक है, तो पास्ट में अगर चेंजेस करेंगे तो ये रहा, इसको अब बैकवर्ड पास शुरू होगा। अब हमने पीछे जाना शुरू किया है और हम क्यों गए थे, वाई टू अपडेट वेट्स। मैंने बताया था कि हम वेट को ही अपडेट कर सकते हैं और ज़्यादा कुछ चॉइस है नहीं हमारे पास। तो to update weights we are going to going back to past. ठीक है, मज़ा आएगा अभी मस्त। ठीक है, अब क्या करूँ यार, न्यूरल नेटवर्क याद हो तो पीछे जाएंगे तो यार सबसे पहले क्या W five, W six, W seven, W eight, ये वेट्स थे, ये चार वेट्स थे। चलो मैं एक बार, ठीक है, न्यूरल नेटवर्क में देखो अपने यही चार वेट्स थे। तो मैं यार डब्ल्यू फाइव को पहले ठीक करता हूँ। ठीक है, डब्ल्यू फाइव को ठीक करने की कोशिश करता हूँ। तो यार क्या होता है, अभी ऑप्टिमाइज़ करूँगा ना इसको, ऑप्टिमाइज़ की वैल्यू चेंज करूँगा तो कोई ऑप्टिमाइज़र टेक्निक यूज़ करनी पड़ेगी, काफ़ी सारे होते हैं। तो आपने ग्रेडियंट डिसेंट तो पढ़ रखा है ना, तो मैं ग्रेडियंट डिसेंट यूज़ करके करता हूँ। मतलब कि इसको अपडेट करना है, इसको मान लो ओल्ड वैल्यू है और मुझे न्यू वैल्यू निकालनी है, तो ग्रेडियंट डिसेंट तो हमने किया ही हुआ है कि उसमें कैसे निकालते थे। तो यार उसका तो यार ऐसे बेसिक फार्मूला था ना कि new value is equal to old value minus ये अल्फा था लर्निंग रेट इंटू ग्रेडियंट था अपना, यानी D error by D val ऐसे करके निकालते थे, del error by del val. ठीक है, डाउ भी बोलते हैं, ठीक है, dow error by dow val. तो ग्रेडियंट था बेसिकली, ऐसे करके निकालते थे। तो सेम इसी तरीके से निकालूंगा मैं डब्ल्यू, नया अपडेटेड डब्ल्यू फाइव और उसे करूँगा अपडेट। तो मैं ग्रेडियंट डिसेंट यूज़ कर रहा हूँ, बाकी आगे चल के और भी कुछ कुछ तरीके से आप वाकिफ़ होंगे, पता चलेगा आपको। तो ग्रेडियंट डिसेंट पढ़ा है तो ग्रेडियंट डिसेंट से करते हैं। तो क्या करूँ, एरर एट डब्ल्यू फाइव कर रहा है ना, तो एरर एट डब्ल्यू फाइव में करूँगा मैं डेल ई टोटल और डाउ फाइव। अब देखो यार, यार पिछले स्लाइड में मैंने लिखा था ना एरर का ये, ये वाला एक्सप्रेशन खोल के, सर यहाँ पे तो कहीं डब्ल्यू फाइव है ही नहीं, तो मैं डिफ्रेंशिएट करूँ कैसे? तो यार इसके लिए क्या करूँगा ना यार, यहाँ पे क्या था, यहाँ पे out Y one Y two ये सब था, तो मैं यार <clears throat> तो क्या डिफ्रेंशिएट कर दूँ, मैं इसको डिफ्रेंशिएट करूँगा ये del E total dow E total by dow W five निकालना है ना मुझे, इसको मैं ऐसे लिख दूंगा dow E total dow out of Y one, इसके रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर सकता हूँ। अब अगर वाई वन का आपको आउट वाई वन का फॉर्मूला याद हो तो वो तो यार वाई वन पे सिग्मॉइड लगाया था ना, तो उसमें भी यार डब्ल्यू फाइव तो था नहीं, तो उसको भी मैं डिफ्रेंशिएट कर नहीं सकता। तो यहाँ पे बात आती है मैथमेटिक्स यूज़ करने की, जिसको कहते हैं चेन रूल। ठीक है, क्योंकि मैं अब इसको, इसको मैंने लिख रहा हूँ, लेफ्ट साइड को देखो तो इसको ऐसे लिख रहा हूँ। अब डाउ आउट वाई वन को डिफ्रेंशिएट करूँगा किसके रिस्पेक्ट में, वाई वन के रिस्पेक्ट में। ठीक है, अब वाई वन क्या था, वाई वन के फॉर्मूले में तो यार था डब्ल्यू फाइव। ठीक है, फॉर्मूला दिखा दूंगा आपको एक सेकेंड, याद ना हो तो।
वाई वन का फॉर्मूला कहाँ गया, ये रहा। सर वाई वन का फॉर्मूला तो डब्ल्यू फाइव है ना, तो इसको तो डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं डब्ल्यू फाइव के रिस्पेक्ट में, तो मैंने इसको लिख दिया। तो अब ध्यान से देखो, ये रहा आपका ई टोटल, ठीक है, और ये रहा आपका डब्ल्यू फाइव। यही चाहिए था हमें, यही चाहिए था, बट उसको मैंने लिखा क्या, तीन टर्म के मल्टीप्लिकेशन में, ये, ये और ये टर्म। तो मैं क्या करूँगा, इंडिविजुअली इसको कैलकुलेट करूँगा, इसको कैलकुलेट करूँगा, इसको कैलकुलेट करूँगा, क्योंकि अभी ये E total out Y one से डिफ्रेंशिएट हो सकता है, ठीक है। तो इन सब तीनों को कैलकुलेट करूँगा, इनकी वैल्यू पुट करके आपस में मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मुझे ये मिल जाएगा। ये मिल गया तो जो मैं ग्रेडियंट निकाल रहा हूँ वही वही तो है, ये मिल जाएगा। फिर यार वही ग्रेडियंट डिसेंट का वही फॉर्मूला अपडेट कर देंगे और डब्ल्यू फाइव की वैल्यू अपडेट कर देंगे। सर इसी को कैलकुलेट करके फिर दिखा देता हूँ मैं एक बार। सर आपको पता चल गया चेन रूल कहाँ यूज़ हुआ, जो डेफिनेशन में चेन रूल यूज़ आया था ना, तो ऐसे ही चेन रूल का इस्तेमाल हुआ है। और अब क्या करते हैं यार, निकाल देते हैं डाउ ई, अलग कलर ले लेता हूँ, डाउ ई टोटल। पहला टर्म कैलकुलेट कर रहा हूँ, पहले ये कैलकुलेट करूँगा, फिर ये करूँगा, फिर ये, फिर वैल्यू आ जाएगी बाय डाउ आउट वाई वन, ठीक है। तो इसको कैसे लिख सकता हूँ, ई टोटल को मैं लिख दूंगा आ, ये पिछले में जैसे लिखा हुआ था यार, T one minus out Y one का square plus half T two minus out Y two का स्क्वायर, ठीक है। अब इसको ये ई टोटल की वैल्यू है, ई टोटल की वैल्यू है, इसकी वैल्यू नहीं है अभी। और इसको अगर मैं डिफ्रेंशिएट करूँ, ठीक है, ये ई टोटल की वैल्यू है, टोटल लिख देता हूँ कंफ्यूजन ना हो तो। ठीक है, अगर मैं इसको डिफ्रेंशिएट करूँ वाई वन के रिस्पेक्ट, ये आ जाएगा वन बाई टू के साथ मल्टीप्लाई होगा two T one minus out Y one, ठीक है, फिर इसके साथ मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा माइनस वन, और इस सेकेंड टर्म का यार डिफ्रेंशिएशन तो ज़ीरो आएगा, ठीक है। तो इसको अगर मैं वैल्यू पुट कर देता हूँ तो माइनस वन ऐसे ले लो, zero point zero one minus zero point seven five one, तो ये दे देगा ज़ीरो पॉइंट सेवन फोर वन आ गया ये। अब क्या किया, ये मैंने पहले टर्म निकाल दी, कैलकुलेट करने जा रहा हूँ, ठीक है, जो कि था ये del out Y dow Y one, ठीक है, आउटपुट वाई वन उसको। तो यार वाई वन क्या, ये आउट वाई वन क्या था यार, सिग्मॉइड फंक्शन था, और सिग्मॉइड फंक्शन का डेरिवेशन ऐसे होता है, मतलब कि सिग्मॉइड फंक्शन का डेरिवेटिव निकालो तो ये बन के आता है, ठीक है, वन माइनस वही सिग्मॉइड फंक्शन इसका डेरिवेशन। तो अगर इसको मैं ऐसे डिराइव करूँ तो मेरा क्या बन के आएगा, out Y one into one minus out Y one, ठीक है। और अगर आपको पूरी डेरिवेशन चेक करनी है तो यार गूगल पे चेक कर सकते हो कैसे कैसे होता है, ई की पावर एक्स ही होता है, ठीक है। तो ये ऐसा आ जाएगा, मेरे को तो याद है सिग्मॉइड का डेरिवेशन ऐसे होता है, इसलिए मैंने डायरेक्ट कर दिया। तो वैल्यू पुट कर देता हूँ, तो ये one minus zero point seven five one, इसको कैलकुलेट करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट वन एट सिक्स ऐसा कुछ आ जाएगा, ठीक है यार। तो मैंने क्या किया, अब मैंने इसको भी कैलकुलेट कर लिया। अब अब क्या था, तीसरा टर्म कैलकुलेट करना था हमें। तीसरा टर्म कैलकुलेट करने के लिए वाई वन बाई ये था ना तीसरा टर्म डेल डब्ल्यू फाइव, और वाई वन का फॉर्मूला क्या था अपना, out H one into W five plus out H two into weight six plus जो बायस था बी टू, ये था। अब इसको अगर मैं डिफ्रेंशिएट करूँ, ठीक है, ये सिर्फ वाई वन का था, ये पूरे का है, डिफ्रेंशिएट करूँ, ये वाई वन का मैंने लिख दिया, ठीक है। अब मैं डिफ्रेंशिएट करूँ तो क्या आएगा मेरे पास, आ, ये one into out H one into W five की पावर क्या हो जाएगी, वन माइनस वन यानी ज़ीरो, प्लस इसका ज़ीरो प्लस इसका भी ज़ीरो, ये कांस्टेंट है डब्ल्यू फाइव के रिस्पेक्ट में। तो क्या हो गया, मेरी वैल्यू ये अगर मैं पुट कर दूँ, यानी आउट एच वन नहीं आ गया, आउट एच वन, ठीक है। तो ये del Y one by del W five की वैल्यू हो गई आउट एच वन के बराबर, जो कि है ज़ीरो पॉइंट फाइव नाइन थ्री। तो यार ध्यान से देखो तो यार मैंने तीनों वैल्यू कैलकुलेट कर ली है। अब मैं क्या करता हूँ, अपना ग्रेडियंट जो था यानी ये वैल्यू निकाल लेता हूँ, किसका, zero point seven four one multiplied second term zero point one eight six और ये आखिरी टर्म ज़ीरो पॉइंट फाइव नाइन थ्री, ठीक है। अब इन तीनों का मल्टीप्लिकेशन निकल के आएगा कुछ ज़ीरो पॉइंट एट टू वन, ठीक है। तो यार देखो तो यार मेरा ग्रेडियंट तो आ गया। अब क्या करना है, डब्ल्यू फाइव को अपडेट करना है। डब्ल्यू फाइव को अपडेट करने के लिए वही फॉर्मूला अपना W five is equal to, क्या ये अभी वाला डब्ल्यू फाइव है, नया वाला बन के आएगा, ठीक है। ये, ये क्या है, ईटा क्या है ना अपना, ईटा है लर्निंग रेट, अल्फा से कर रहा था, अब डीप लर्निंग में इसको ईटा से करेंगे, ठीक है। लर्निंग रेट यहाँ पे एज्यूम कर लिया मैंने ज़ीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। क्यों किया है ये मत पूछना, मतलब यहाँ पे एज्यूम मान लिया मैथमेटिकली, बहुत चीज़ें तो एज्यूम कर ही रहा हूँ, ये भी कर ले रहा हूँ। इसकी भी वायबल वैल्यू क्या होती है, कैसे होती है, ये सब धीरे धीरे आप जब आगे बढ़ेंगे मॉड्यूल में तो आपको क्लियर होती रहेंगी। इसके बाद मल्टीप्लाई करते हैं डी ई टोटल बाय अपना डी डब्ल्यू फाइव, ठीक है। वैल्यू पुट करता हूँ zero point four minus zero point five into zero point zero eight two one, तो ये देगा ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव एट। अब मेरी डब्ल्यू फाइव क्या हो चुका है, पहले पॉइंट फोर था, पॉइंट थ्री फाइव एट हो गया है। तो यार सेम तरीके से ना अपना अपडेट कर देंगे W six, W seven, W eight. मैं कैलकुलेशन कर चुका हूँ तो मैं वैल्यू लिख देता हूँ, आप इससे अपना खुद कैलकुलेट करके कैलकुलेटर से मैच कर लेना, ठीक है। ये मेरे को याद थी। ये क्या हो गया, न्यू अपडेटेड वेट्स।
ठीक है, ये निकला है वेट्स। और अब क्या करेंगे यार, अब मैंने पहले लेयर जो था मतलब आउटपुट लेयर से पीछे जाते वक्त जो था, तो पहले मैंने डब्ल्यू फाइव से डब्ल्यू एट तक की सब अपडेट्स कर दिए। अब मैं और पीछे जाऊंगा, ठीक है, अब और पीछे गया तो यार अब हिडन लेयर जो था ना उससे पहले वाले वेट्स कैलकुलेट करने हैं, यानी डब्ल्यू वन से डब्ल्यू फोर के बीच, ठीक है। अब डब्ल्यू वन से डब्ल्यू फोर अपडेट करना है, तो यार डब्ल्यू वन से डब्ल्यू वन को मान लो अपडेट कर रहे हैं, अभी डब्ल्यू वन पे कर रहे हैं, मेरे को del E total by del W one calculate करना पड़ेगा, ग्रेडियंट ही होगा, फिर मैं वही ग्रेडियंट डिसेंट का फॉर्मूला लगाऊंगा। और इसको मैं फिर से इस फॉर्मूले में देखो तो यार ई टोटल के फॉर्मूले में डब्ल्यू वन भी नहीं है, तो लगाओ चेन रूल फिर से, तो कुछ ऐसा बन जाएगा E total del out H one और डेल आउट, फिर इसका भी इसके फॉर्मूले में भी नहीं होगा तो इसको इससे डिफ्रेंशिएट करो, एंड में जाके एच वन के फॉर्मूले में होगा डब्ल्यू वन, क्योंकि इसके बेसिस पे कैलकुलेट किया था, तो ये बन जाएगा चेन रूल लगा के फिर से ये तीन टर्म, फिर इंडिविजुअली इनको इनको कैलकुलेट करो इंडिविजुअली, फिर मल्टीप्लाई करके ये निकालो, फिर डब्ल्यू वन अपडेट करो, ऐसे W two, W two three, W four तक सारे अपडेट करो। तो आप ये करके देखो, मैं करवा देता हूँ यार, ऐसे ही अरसा लग जाएगा, एन एटर्निटी लेटर, तो अपना आ जाएगा डब्ल्यू वन कुछ zero point one four nine. Values आप, आप कैलकुलेशन करके चेक कर लेना, ठीक है। डब्ल्यू टू वैल्यूज़ लिख देता हूँ ताकि ज़ीरो पॉइंट टू फोर नाइन और डब्ल्यू फोर इक्वल टू, एक बार क्या है ना खुद से कर लोगे कैलकुलेशन तो आपको एक्चुअली पता चल जाएगा मैथ्स क्या लग रही है। तो यार ऐसे ही सारे वैल्यूज़ कैलकुलेट हो जाएंगी, चेक कर लेना। अब क्या हुआ यार, आप वापस पहुंच गए हो स्टार्टिंग में, ठीक है, अब वापस स्टार्टिंग में पहुंच गए हो, अब वापस फिर से फीड फॉरवर्ड मोशन करो, आगे आओ, ठीक है। फिर एंड में जाके फिर से आपको एक रिजल्ट मिलेगा जो पिछले वाले से बेटर होगा, थोड़ा पिछले आइटरेशन से बेटर होगा। फिर आप एरर निकालोगे टारगेट से माइनस करके, जो मैंने किया था एरर। अब क्या हुआ, एरर देखा फिर थोड़ा थोड़ा कम हो गया होगा पिछले वाले से, बट अभी तक बेस्ट नहीं हुआ। फिर जाओगे पास्ट में, फिर सब चेंजेस करोगे, वेट्स वापस अपडेट होंगे, फिर वापस फीड फॉरवर्ड करोगे, ये सिलसिला चलता रहेगा जब तक आप अर्ली स्टॉपिंग या फिर आपको एक वायबल आंसर ना मिल जाए, ठीक है। तो ऐसे ही चलता रहेगा, बैक प्रोग्रेशन, फिर फॉरवर्ड मोशन, फिर बैक, फिर फॉरवर्ड, ऐसे चल चल के एंड में आपको एक अच्छा सा रिजल्ट मिल जाएगा। तो यही था बैक प्रोपगेशन। अब क्या होता है ना, कुछ कुछ डाउट ऐसे आते हैं, एक मैंने काफ़ी ये डाउट सुना था इसलिए मैं इसी में क्लियर कर देता हूँ कि काफ़ी लोगों के मन में आ सकता है। जैसे कि यार इसको देखो, इस न्यूरल नेटवर्क को ध्यान से, तो आप जब बैक प्रोपगेशन कर रहे हो तो आपने कर दिए वेट्स को अपडेट, ठीक है, आपने डब्ल्यू फाइव से डब्ल्यू एट को अपडेट कर दिए, तो यार रिजल्ट में थोड़ा फ़र्क तो पड़ना चाहिए।
तो क्या आप ये सोचते हो कि मतलब यहाँ पे अपडेट करने यहाँ आए, ठीक है, अपडेट कर दिया डब्ल्यू फाइव से डब्ल्यू एट तक, अब फिर से जाके मैं एक बार रिजल्ट चेक कर लूँ यार कितना चेंज हुआ, ठीक है, क्या पता आंसर आ गया हो मेरा सही और पीछे जाने की ज़रूरत नहीं पड़े। तो यार ऐसा नहीं होगा, ठीक है। गड़बड़ क्या आएगी कि जब वाई वन कैलकुलेट कर रहे थे तो वो डिपेंडेंट था एच वन एच टू पे, यहाँ से जो वैल्यू आउटपुट आएंगी उस पर ही तो वाई वन कैलकुलेट करोगे आप। और अगर एच वन एच टू को देखो तो वो भी डिपेंडेंट था किससे, एक्स टू एक्स वन पे। तो यार एक लेयर ना अपने पीछे वाले लेयर पे डिपेंडेंट होती है, ठीक है, वेट्स पे भी और आउटपुट्स पे भी उनके, ठीक है। ये इतना ज़्यादा कनेक्टेड है और एक दूसरे में इतना इंटरडिपेंडेंट है, पिछले लेयर पे डिपेंडेंट है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, बिल्कुल इनपुट लेयर तक, बिल्कुल स्टार्टिंग वाले लेयर तक आपको जाके ठीक ठीक करते हुए जाता पड़ेगा, मतलब वेट्स अपडेट हुए करते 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 स्टार्टिंग लेयर तक जाना ही पड़ेगा, क्योंकि सब लेयर ना इंटरडिपेंडेंट है, एक, एक पीछे से मतलब एच वन एक्स वन वाली लेयर पे डिपेंडेंट है। तो यार आप ऐसा नहीं कर सकते कि एक लेयर अपडेट करके वापस फॉरवर्ड मोशन करके आगे चेक कर लो, क्योंकि वो जो चीज़ है ना उसके अंदर की वैल्यूज़ आउटपुट वो पिछले लेयर पे डिपेंडेंट है, तो वहाँ जाके भी चेंजेस करने पड़ेंगे, वो लेयर उससे पहले की लेयर पे डिपेंडेंट होगी। ऐसे करते करते आपको पूरा ही जाकर स्टार्टिंग तक मोशन करना पड़ेगा, इनपुट लेयर तक पहुँच जाओगे, अब फिर अपना फीड फॉरवर्ड मोशन करके वापस आके आउटपुट निकालोगे, फिर वही एरर चेक करोगे, ज़रूरत है पीछे जाने की तो फिर जाके ठीक करोगे, तो पूरा का पूरा ट्रैवल करना पड़ेगा, ऐसे बीच से वापस नहीं आ सकते। तो ये डाउट काफ़ी आता है लोगों में कि हम बीच से क्यों नहीं आ सकते, क्या पता है आंसर हमारा ऑप्टिमाइज हो गया हो, तो इसीलिए है कि डिपेंडेंसी है, ठीक है। तो इस वीडियो में यार इतना ही, काफ़ी लंबी वीडियो हो गई होगी ये, तो आई होप आपको पूरा मैथमेटिक्स समझ आया होगा। और एक बार अगर आ गया ना ये मैथमेटिक्स समझ, समझ तो यार आपको ये बैक प्रोपोगेशन पूरी क्लियर हो गई होगी, ठीक है, हो जाएगी। और जो कुछ मैंने टर्म्स बता दिया, एक्टिवेशन फंक्शन और जैसे ग्रेडियंट डिसेंट की जगह और भी कुछ यूज़ कर सकते हैं, मीन स्क्वायर एरर मैंने क्यों लिया, और भी एरर तरीके हैं, तो यार ये मॉड्यूल ख़त्म होते होते आप पूरा क्लियर हो जाएंगे, आई एम श्योर, ठीक है। और जब पूरा मॉड्यूल एक बार पढ़ लो ना, वापस आके ये वीडियो फिर से देख लेना, तो यार एक एक चीज़ समझ आएगी। और जो डेफिनेशन मैंने कहीं से भी ये छापा है ना, यहाँ से कहीं से भी पढ़ लो, हर डेफिनेशन आपको समझ आएगी, कुछ अलग चीज़ है नहीं इनमें, ठीक है। वही चीज़ जो अभी बताया वही सब लिखी है। तो यार गुड बाय, इस वीडियो में बस इतना ही।